नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. आज मैं बात करूंगा किसान जो हमारे दिल्ली के बॉर्डर पर खड़े हुए हैं, लाखों किसान पंजाब से ज्यादातर है, लेकिन हरियाणा से आए हैं, राजस्थान से आए हैं, दूसरे प्रदेशों से भी धीरे धीरे आ रहे हैं। क्या ये जो मोदी सरकार तीन किसान विरोधी काले कानून लेकर आई है, खेतों खेती के काले कानून लेकर आई है, क्या अब धीरे धीरे ये जो तीन काले कानून है और चार बड़े उसके क्लॉज हैं, यानी कि चार पॉइंट है, क्या इस पर मोदी सरकार अब दबाव में आ गई है? क्या मोदी सरकार धीरे धीरे कॉम्प्रोमाइज के लिए तैयार है या ये सिर्फ एक झांसा है? क्या किसानों का ध्यान भटकाने के लिए कहा जा रहा है कि मोदी सरकार अब कुछ बातों को मानने के लिए तैयार है? इसी का हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में। तो ये जो तीन काले कानून हैं, इनमें चार बड़ी मांगे किसान लेकर आए हैं। और सबसे पहला मांग, मैं ये इंपॉर्टेंस से नहीं कह रहा हूं, सबसे पहला मांग क्या है, उनका कहना है कि ये जो, जो रजिस्टर्ड एपीएमसी के मंडियां थी अब तक, जो सरकार चलाती थी, जो रेगुलेटेड मंडी हैं जहां पर किसान अपना अनाज ले जाकर बेचते थे, वहां पर कुछ टैक्स लगाया जाता था। कुछ टैक्स है, कुछ सरचार्ज है। ये जो सरचार्ज और टैक्स है, इसको कौन देता था? ये देता था जो आ, किसान नहीं देते हैं। आपने देखा होगा कि बहुत सारा भ्रम फैलाया जाता था कि किसान ये चार्ज देते थे। जी नहीं, ये जो आड़तिया हैं या ट्रेडर हैं, जो व्यापारी हैं, जो खरीदते थे अनाज, वो देते थे। पंजाब में जैसे तीन परसेंट का लेवी होता है, जो कि मंडी चलाने के लिए खर्च है, उसके लिए लेवी है, और दूसरा तीन परसेंट का सरचार्ज है। ये किस लिए लिया जाता है? ये सरचार्ज लिया जाता है ताकि रूरल डेवलपमेंट, यानी कि गांव में सड़कें वगैरह बनाने के लिए खर्चा ताकि उठाया जा सकता है। ये जो छह परसेंट का टैक्स है, ये एपीएमसी मंडियों पे लगता है, लेकिन नए कानून के अंडर जो प्राइवेट मंडियां हैं, जहां पर प्राइवेट लोग अगर खरीदेंगे, वहां पर ये कर नहीं लगेंगे, ये लेवी और सरचार्ज नहीं लगेंगे। इससे क्या होगा, जो प्राइवेट व्यापारी है उनका फायदा है। अगर सौ रुपए का वो अनाज खरीद रहे हैं, जो एपीएमसी में रजिस्टर्ड व्यापारी है, उसका क्या है, आड़तिया है, उसको छह रुपए तो टैक्स देना पड़ेगा। प्राइवेट वाला जो है उसको इसका कोई खर्च नहीं है। अगर उसको ये खर्च नहीं है तो वो सस्ते में थोड़ा बहुत किसान को भी देकर और खुद भी प्रॉफिट बढ़ा सकता है। इसका मतलब क्या है कि जो आड़तिया है, जहां पे किसान जाकर अपना माल रखते हैं, उनको मुश्किल होगी ऐसे मंडियों को, और जो प्राइवेट मंडी है उनका फायदा। इसीलिए किसान कह रहे हैं कि जो एपीएमसी का मंडी है, जो अभी जो मंडी है सरकारी रेगुलेटेड मंडी है और जो प्राइवेट मंडी है, दोनों में यही लेवी और सरचार्ज लगना चाहिए। इसका कारण क्या है? आप कहेंगे कि इसलिए तो आड़तियों का फायदा है, किसान इसके लिए क्यों लड़ रहे हैं? इसका एक कारण तो यह है कि किसान वहां पर जाकर अपना माल रखते हैं और वो अपने घर पे स्टोर नहीं कर सकते हैं, ये एक बड़ा कारण है। और दूसरा है कि जो आड़ती है या व्यापारी है जो गांव में रहते हैं, उनका एक सोशल लिंकेज है, सामाजिक एक लिंक है जो किसान के साथ। सबसे पहले क्या है, जब किसान को ज़रूरत होती है पैसे की, वो बैंक से पैसा उतना आसानी से नहीं मिलता है, यह आड़ती यानी कि व्यापारी से मिलता है। दूसरा चीज़ क्या है, किसान जो सारे चीज़ें खरीदते हैं, चाहे वो फर्टिलाइज़र हो, बीज हो, पेस्टिसाइड हो, ये सारा जो कीटनाशक हो, ये सारा जो है आड़तियों से ही खरीदते हैं, आड़तियों से उनको सप्लाई मिलता है। और आखिर चीज़ जो है, किसान का जब फसल कटने का वक्त आ जाता है तब आड़ती ही आकर उसको उठाते, खरीदते, उसको स्टोर करते हैं। अगर किसान को एमएसपी मिल रहा है, न्यूनतम सपोर्ट समर्थन मूल्य मिल रहा है, तो इसमें भी आड़ती आकर खरीदते, इसीलिए मिल रहा है। मंडी में खरीदा जा रहा है, जहां जहां मंडी में खरीदा जाता है वहीं पे मिलता है, बाहर नहीं मिलता है, ये आप याद रखिए। इसीलिए किसान कहते हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड होना चाहिए। जो प्राइवेट मंडी है और जो सरकारी रेगुलेटेड एपीएमसी की मंडी है, वहां पर दोनों जगह या तो लेवी और सरचार्ज साथ में लगना चाहिए या बिल्कुल नहीं लगना चाहिए। इसी से दूसरे वाले पॉइंट पे हम आ जाते हैं। दूसरी वाली पॉइंट क्या है? दूसरी वाली पॉइंट ये है कि जो एपीएमसी, जो मंडियों में आड़ती होते हैं वो रजिस्टर्ड होते हैं। ये जो रजिस्टर्ड मंडी में आड़ती होते हैं उनका क्या होता है कि अगर वो किसान से जैसे कि अनाज उठा ले या जो उपज है वो उठा ले, कुछ एडवांस दिया, बाकी बेच के अगर दे रहे हैं तो किसान को पैसा नहीं मिला तो क्या होगा, वो जा सकते हैं एपीएमसी में और जो रजिस्टर्ड व्यापारी हैं, आड़ती है, उनका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो सकता है। अब नए कानून में क्या हो रहा है, जो प्राइवेट ट्रेडर यानी प्राइवेट व्यापारी जाकर किसान से सामान खरीदेंगे उनकी रजिस्ट्रेशन की जरूरत ही नहीं है। वो क्या कर सकते हैं, वो सीधा कह सकते हैं कि ये देखिए पैन कार्ड, सिर्फ पैन कार्ड दिखाकर वो किसान से खरीद सकते हैं। अब क्या है, वो ट्रक पे अनाज बिठाकर बोरे में भर के तो ले गए, थोड़ा सा एडवांस देकर, लेकिन फिर गायब हो गए। किसानों को डर है कि एक बार अगर वो अनाज लेकर निकल जाए तो उनका लोकल एरिया में कोई अस्तित्व है ही नहीं, वो कहीं पे रजिस्टर्ड नहीं है, उनको कैसे ढूंढ के निकालेंगे किसान। तो ये भी देखिए किस तरीके से आड़ती और किसान की जो डेली रोजमर्रा की जिंदगी है वो जुड़ी हुई है। इसमें हाँ जैसे पी साईनाथ कहते हैं ना कि सरकारी स्कूल अच्छे नहीं है, हम सब जानते हैं, लेकिन स्कूल तो है ना, अगर वो नहीं होंगे तो स्कूल ही नहीं होंगे। उसी तरीके से आड़तीय भी हम जानते हैं कि आड़तीय किसान से कभी कभी चीज़ें सस्ते में लेते हैं, उनको एक्सप्लॉइट करते हैं, लेकिन फिर भी अगर आड़तीय नहीं होंगे, किसान भी जानता है बाहर का कोई आके उनको उल्लू बनाकर निकल सकता है, उनका पैसा लूट कर निकल सकता है। और जब ये डिस्प्यूट होगा, जब ये डिस्प्यूट होगा तो क्या होगा? पहले क्या होता था, डिस्प्यूट होगा तो आप सिविल कोर्ट जा सकते थे। अब क्या है कि डिस्प्यूट हो, कोई भी झमेला हो, तो झंझट हो, सिविल कोर्ट में आप नहीं जा सकते। ये नया कानून है। सिर्फ किसान और जो खरीद रहा है ट्रेडर या जो कॉन्ट्रैक्ट में आपको काम दे रहा है, इसमें अगर कोई भी झमेला हो, डिस्प्यूट हो, तो सिविल कोर्ट तक नहीं जा सकते हैं। लोकल जो सब डिविजनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है, एसडीएम है, उन्होंने जो अपीलेट ट्राइब्यूनल बना रखा है वहीं पे आप जा सकते हैं और उन वही कहेंगे जो वही मान्य होगा, बाध्य होगा। तो आप देख लीजिए कि तीन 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 ऐसे पॉइंट है, तीनों जुड़े हुए हैं, तीन ऐसे पॉइंट है जिसमें किसान कह रहे हैं कि ये नहीं होगा तो हम लुट सकते हैं और ये नहीं होगा तो हमारा पूरा जो सिस्टम है वो बैठ सकता है और वो ठीक से नहीं चलेगा। खैर, सरकार का क्या कहना है? सरकार कह रही है कि देखिए ये जो तीन पॉइंट है ना, इस पे हम धीरे धीरे मानने को तैयार है। चलिए कोई बात नहीं, आप कह रहे हैं कि जो प्राइवेट मंडी है वहाँ पर भी सरचार्ज लगना चाहिए रूरल डेवलपमेंट के लिए, ठीक है कोई बात नहीं, सरचार्ज लगा देंगे। अच्छा, हमने तो इसलिए कहा था कि रजिस्ट्रेशन होने की ज़रूरत नहीं है, पैन कार्ड लेकर कोई आ जाए, ताकि ये जो पूरा बाबू तंत्र है उससे ये पूरा कृषि का जो मामला है वो बच सके, इससे किसान को ही फायदा होगा। लेकिन अगर किसान भाई लोग सोचते हैं कि इससे फायदा नहीं है, अगर किसान परिवार सोचते हैं इससे वो लुट सकते हैं, तो ठीक है हम रजिस्ट्रेशन करवा देंगे, केवाईसी बढ़ा देंगे। और आखिर अगर सिविल कोर्ट जाना चाहते हैं किसान, अगर वो झमेले में पड़ना चाहते हैं, हम तो इसलिए कह रहे थे कि लोकल ही मामला है, लोकल में मिट जाता, अगर वो जाना चाहते हैं तो ठीक है कोई बात नहीं, सिविल कोर्ट का भी मामला हम सुन लेंगे। यही मीडिया में धीरे धीरे खबर आ रहा है कि सरकार इन तीन मुद्दों पर धीरे धीरे किसानों की बात सुनने को तैयार है। लेकिन चौथा मामला जो है, आप देखिए कि ये जो मामले हैं ना, तीन मामले, तीन डिमांड किसान के, और चौथा डिमांड नंबर फोर, इनका अगर मैं एक जो वेइंग स्केल है तराजू पे रखूं तो ये जो तीन मामले वो पांच परसेंट होंगे, टोटल डिमांड के पांच परसेंट है। असली जो पचानवे प्रतिशत डिमांड है किसान का, जिसके बिना ये पूरा जो मामला है वो सुलझ नहीं सकता, वो एक ही है और वो है एमएसपी, यानी कि न्यूनतम समर्थन मूल्य। वो ही सबसे बड़ा मामला है और इसी पे सरकार नहीं सुनना चाहती। क्यों? किसान कह रहे हैं कि आप तो कहते हैं भैया कि अगर अगर ये जो नए कानून हैं, अगर प्राइवेट सेक्टर को आने दिया जाए, बड़े बड़े कंपनियां आए, तो किसान को अच्छे दाम मिलेंगे। अभी दाम नहीं मिलते हैं तो अब अच्छे दाम मिलेंगे। अभी तो सिर्फ एमएसपी मिलता है, न्यूनतम समर्थन मूल्य मिलता है जो सरकार दे रही है, और वो भी ज़्यादातर को नहीं मिलता है। तो अब जब बड़े कंपनियां आएंगी, प्राइवेट प्लेयर आएंगे, खरीद सकेंगे, पूरा मार्केट अच्छी तरह से चलेगा, तब किसानों को और भी पैसा मिलेगा। अगर यही बात है तो फिर एमएसपी न्यूनतम समर्थन मूल्य को आप आ, कानून में क्यों नहीं बदल देते? ये किसान मांग रहे हैं ना कि कानून बना दीजिए, एमएसपी को कानून बना दीजिए कि ताकि इसके नीचे कोई नहीं खरीद सकता। इसके नीचे अगर खरीद फरोख्त होगी किसान से तो आपको फाइन देना पड़ेगा, जुर्माना, या आपका जेल भी हो सकता है। यही कह रहे हैं किसान कि अगर लाभ होने वाला है, ये सारा रिफॉर्म, ये सारा एग्रीकल्चरल रिफॉर्म आप सुन रहे हैं ना कि अब कृषि में 1991 आ गया है, जो राव मनमोहन जी सरकार ने किया था वो अब फिर से आ गया है, कृषि में आया है, इतने साल से नहीं आया। अगर यही है, अगर किसान का भलाई होने वाला है तो आज अगर जो पैसा मिल रहा है वो काफी नहीं है, उसको आप मिनिमम फ्लोर बना दीजिए ना, उसके नीचे आप नहीं ले सकते। क्यों नहीं करना चाहती है? क्योंकि सरकार को भी पता है, सबको पता है कि जब बड़ी कंपनियां आएंगी शुरू में तो कुछ पैसे दे देंगे वो, लेकिन बाद में किसान का पूरा मार्केट कब्जे में करके वो कम पैसे में अनाज खरीदेंगे, जो कि पूरे दुनिया में हुआ है, सिर्फ भारत नहीं। जहां पर भी प्राइवेट सेक्टर आया है, जहां पर भी प्राइवेटाइजेशन हुआ है कृषि में, वहां वहां ऐसा ही हुआ है और इसको, इसके बारे में सबको पता है। इसीलिए ये कानून में नहीं आ रहा है, इसीलिए एमएसपी न्यूनतम समर्थन मूल्य कानून में नहीं डाला जा रहा है। और मीडिया में बताया जा रहा है कि भैया सरकार तो तैयार है, देखिए सरकार तो तैयार है, चार मुद्दे हैं उनमें से तीन तो सरकार मान रही है, अरे चौथे पे आप लोग मान जाइए। जी नहीं, किसान कह रहे हैं कि ये जो तीन मुद्दे हैं इनकी जरूरत नहीं है, चौथे मुद्दे पे आप मान जाइए तो तीन आप रख लीजिएगा। खैर, किसानों में कुछ नेता हैं जो थोड़ा सा समझौता करने को तैयार हैं, लेकिन जो खबर आ रही है ग्राउंड से, यानी कि बॉर्डर पार से, दिल्ली के बॉर्डर पार से जो खबर आ रही है वो ये है कि किसान जो वहां पर बैठे हुए हैं वो अपने नेता से कह रहे हैं कि आप समझौता करके आएंगे ना तो आप गांव में घुस नहीं पाएंगे, समझौता मत कीजिए, हमारा जो हक है उसको दिला कर रहिए, ये तीन काले कानून वापस दिलवा कर वापस आइए। तो आज का एपिसोड यहीं तक।